बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Guyton का चैप्टर नंबर ट्वेल्व जो है वो कॉन्सेप्ट के हिसाब से, ECG के कॉन्सेप्ट के हिसाब से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चैप्टर है। सबसे पहले इस चैप्टर के अंदर हमने क्या डिस्कस करना है कि आपके हार्ट के अंदर ये मुख्तलिफ जगहों पे करंट्स प्रोड्यूस होते हैं, ठीक। करंट्स की डायरेक्शन क्या होती है? From the negative towards the positive. Current की डायरेक्शन क्या होती है? From the negative towards the positive और from the depolarized area towards the polarized area. मैं अगर ये ड्रॉ करता हूँ आपके पास, ये वेंट्रिकल्स ड्रॉ करने लगा हूँ, ठीक है, ये मैं वेंट्रिकल्स ड्रॉ किए। अब इसमें इस जगह पे आ गई आपके पास डीपोलराइजेशन। क्या मतलब है कि बाकी सारी जगह पॉजिटिव थी, इस जगह पे नेगेटिव आ गए चार्ज। तो करंट्स ने किधर से किधर फ्लो करना है? करंट्स ने आपके पास यूं नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो करना है, ठीक है। और यहाँ से बाहर से भी, ये जो बाहर की मसल वॉल है इसमें भी यूं ये नेगेटिव से, ये सारी जगह पॉजिटिव है ना क्योंकि पोलराइज्ड है, यूं नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ करंट फ्लो करेगा, करेगा ना करंट फ्लो। अब बहुत सारे डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, ये यहाँ पे भी करंट फ्लो कुछ ना कुछ हो रहा है, कुछ यूं भी करंट फ्लो हो रहा है, ठीक। हम जो सारा करंट फ्लो हो रहा है ना उसकी एक एवरेज निकालते हैं। एक किसी भी इंस्टेंट पे जो करंट फ्लो हो रहा है उसकी एक एवरेज निकालते हैं। मैं देखता हूँ कि ज़्यादातर करंट इस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, तो उसकी करंट की डायरेक्शन को दिखाने के लिए मैं एक vector ड्रॉ कर देता हूँ। ये vector है। अब vector में क्या क्या चीज़ें नोट करनी है? Vector is from negative towards positive, एक चीज़। Vector is from a depolarized area towards a polarized area, दूसरी चीज़, ठीक है। और जो vector की लेंथ होती है वो अमाउंट ऑफ वोल्टेज बताती है। ये छोटा vector है, इसका मतलब है कि थोड़ा करंट इस तरफ आ रहा है। बड़ा vector है, इसका क्या मतलब है? काफ़ी ज़्यादा करंट की डायरेक्शन इस तरफ है। अच्छा, अब ये जो मैंने आपको एक, एक रफ एग्जांपल ड्रॉ करके दी है, अगर इसमें, इसके लिए मैंने ये बनाया है, इसमें ऑपोजिट डायरेक्शन के करंट बढ़ जाएं, थोड़े से ज़्यादा हो गए हैं, तो इसका मतलब है कि नीचे आने वाले करंट्स को वो इफेक्ट को वो कैंसिल करेंगे, तो इस vector की लेंथ थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक है। और अगर करते करते ये इतने ज़्यादा हो जाएं कि ये नीचे आने वाले से ज़्यादा हो जाएं, तो फिर vector उल्टा इस तरह बनाना पड़ जाएगा, ठीक। तो ये जो, जो करंट्स मी इस vector के अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं वो ज़ाहिर सी बात है इसके इफेक्ट को कैंसिल कर रहे होते हैं या इस तरफ जा रहे हैं। तो मतलब एक पूरे जितने भी वेक्टर्स होते हैं उन सब का एक ये सम, एक मजमुआ बना के हम करंट का एक vector बना देते हैं। ये चीज़ तो यहाँ तक डन हो गई।
किसी भी इंस्टेंट पे सारे करंट्स का जो vector बनता है उस vector को हम कहते हैं मीन इंस्टेंटेनियस मीन vector. उसको हम क्या कहते हैं? इंस्टेंटेनियस मीन vector. ये वो बातें हैं जो यहाँ पर डिस्कस की हुई हैं, जो यहाँ पर डिस्कस की हुई हैं। अब आगे चलते हैं। मैं आपसे पूछूं कि आपने किसी को बताना है कि ये vector किस डायरेक्शन में है, आप, आपने इसको दे, इसको, उसको, उस बंदे को ड्रॉ नहीं करके देना, सिर्फ थ्योरेटिकली बताना है। तो थ्योरेटिकली आप किस तरह से, किस तरह से बताओगे? थोड़ा सा स्लांटिंग इस तरह से तो नहीं बता सकते। तो उसको मेजर करने के लिए हम डिग्रीज़ को यूज़ करते हैं। उसको मेजर करने के लिए हम डिग्रीज़ को यूज़ करते हैं। अब degree को किस तरह से यूज़ करते हैं कि हम एक बनाते हैं Axis, ये है ना मिसाल के तौर पे, इसी के ऊपर मैं बना देता हूँ। यूँ बनाया हमने Axis जो हम पहले बनाया करते थे, लेकिन जो यहाँ पे डिफरेंस है वो ये है, आम तौर पे जब हम लोग एंगल्स को मेजर करते थे तो ये होता था ज़ीरो degree, ये होता था नाइन्टी degree, और इस तरफ जाया करते थे हम, क्लॉकवाइज जाया करते थे। लेकिन इस जगह पे हमने एंटी क्लॉकवाइज जाना है और एंटी क्लॉकवाइज से ये वाला एंगल मेजर करना है। मिसाल के तौर पर ये वाला एंगल बन रहा है सिक्सटी फाइव degree, तो आपने कह देना है कि vector सिक्सटी फाइव degree पे है। ठीक, आपने डायरेक्शन बता दी। तो याद रखना है, अब ये चूँकि ज़्यादा vector का कंफ्यूजन ना हो जाए तो मैं अलग से ड्रॉ कर रहा हूँ। ये मैंने Axis ड्रॉ कर दिया। कोई भी vector है, मिसाल के तौर पे ये इस डायरेक्शन में एक vector है, ठीक। अब मैंने इधर से एंगल मेजर करना है या इधर से क्लॉकवाइज से, ये वाला एंगल मेजर करेंगे हम, जो कि वन एटी से भी थोड़ा बड़ा आ रहा है, तो मैं कहूँगा कि वन नाइन्टी degree है। एंगल कितना है? वन नाइन्टी degree. इस vector का एंगल है वन नाइन्टी degree. तो यूँ हम लोग क्लॉकवाइज मेजर करेंगे। अब मुख्तलिफ इंस्टेंट्स पे हार्ट के अंदर मुख्तलिफ इंस्टेंटेनियस मीन वेक्टर्स बन रहे होते हैं, क्योंकि कभी कहीं पे ज़्यादा करंट जा रहा है, कभी कहीं पे ज़्यादा करंट जा रहा है। उन सारे इंस्टेंटेनियस मीन वेक्टर्स की अगर हम एवरेज लें तो उनकी एवरेज होती है मीन क्यूआरएस vector. उनकी एवरेज होती है मीन क्यूआरएस vector. और मीन क्यूआरएस vector की जो डायरेक्शन होती है that is, अगर ये Axis है तो मीन क्यूआरएस की डायरेक्शन इधर है, which makes fifty, positive fifty nine degrees. कितनी? पॉजिटिव फिफ्टी नाइन degrees. और यहाँ Guyton में इस डायग्राम में उन्होंने एक मीन क्यूआरएस vector की शो किया हुआ, रिप्रेजेंटेशन की हुई है कि ये फिफ्टी नाइन degrees है। फिफ्टी नाइन degrees आप देखें कि from the base of the ventricles towards the apex of the ventricles basically आ रहा होता है, और ये लेफ्ट साइड पर टिल्टेड है। तो ये आपके पास बनता है मीन क्यूआरएस vector. ये बेस और एओर्टा का, बेस ऑफ एओर्टा नहीं सॉरी, बेस और एपेक्स का जो कॉन्सेप्ट है उसको समझिएगा। ये अगर एक ट्रायंगल होता है यूँ, तो इस ट्रायंगल की ये बेस होती है और ये जो चोटी होती है उसको हम कहते हैं एपेक्स। ठीक, तो अगर हम इसको देखें वेंट्रिकल को, तो ये कुछ इस वेंट्रिकल को देखें तो ये कुछ इस तरह का ट्रायंगल बन रहा होता है हमारे पास।
इस जगह को हम बेस ऑफ द वेंट्रिकल्स कह रहे होते हैं और इसको हम एपेक्स कह रहे होते हैं। तो ये वेंट्रिकल्स की बेस होती है और ये वेंट्रिकल्स का एपेक्स होता है। तो जो मीन क्यू आर एस vector है that is directed from the base towards the apex. तो करंट, करंट्स की बेस पे जो मुख्तलिफ करंट्स उसके अंदर प्रोड्यूस हो रहे हैं, हमने एक vector ड्रॉ कर लिया। यहाँ तक तो बात समझ में आ गई। उसके बाद हमने मुख्तलिफ Leads पढ़ी थी आपकी बॉडी के अंदर, तीन Bipolar Limb Leads पढ़ी थी, तीन Unipolar Limb Leads पढ़ी थी। अब हम Limb Leads के वेक्टर्स को डिस्कस करते हैं। अच्छा, ये vector सारे कौन, कहाँ से पॉजिटिव से नेगेटिव, सॉरी नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ है, ठीक। इसी तरह से Limb Leads में भी हम नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ ही vector को लेते हैं। ये देखिए, पहली Bipolar Limb Lead जो थी वो आपके राइट आर्म में नेगेटिव थी और लेफ्ट आर्म पे पॉजिटिव, तो उसका vector यूं ड्रॉ कर दिया, एरो हेड पॉजिटिव की तरफ होगा हमेशा, ठीक। ये एक पहली Limb Lead, Limb Lead 1 का हमने डिस्कस कर लिया। जो लीड 2 थी वो नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, ये मैंने डायरेक्शन की शो कर दी, और लीड 3 यूं मैंने शो कर दी। लीड 2 कहाँ थी, जिसमें नेगेटिव राइट आर्म पे था और पॉजिटिव लेफ्ट फुट पे, और लीड 3 क्या थी, जिसमें नेगेटिव लेफ्ट आर्म पे था और पॉजिटिव लेफ्ट फुट पे। ये तीनों Leads को ड्रॉ कर दिया। अब इन तीनों Leads के एंगल्स को डिस्कस करते हैं। तीनों Leads के एंगल्स किस तरह से होते हैं कि अगर मैं ये आपके पास एक एक्सेस ड्रॉ करता हूँ तो जो Limb Lead 1 है वो इस तरह से होती है, Limb Lead 2 की डायरेक्शन देखिएगा कुछ इस तरह से, और Limb Lead 3 की डायरेक्शन थोड़ी सी इस डायरेक्शन में है। मैं अगर आपको एंगल्स बताऊं तो Limb Lead 1 0 degree पे, Limb Lead 2 का जो ये वाला एंगल है दिस इज 60 डिग्रीज, और Limb Lead 3 का जो ये वाला एंगल है दिस इज 120 डिग्रीज। तो Limb Lead 1 0 degrees पे है, Limb Lead 2 60 degrees पे है और Limb Lead 3 120 degrees पे है। ये Bipolar Limb Leads को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि चैप्टर में इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन होगी। फिर Unipolar Limb Lead आती हैं, जो लेफ्ट फुट की तरफ थी ए वी एफ यूँ नीचे की तरफ आ रही है, मैं यहाँ पे अलग से ड्रॉ कर लेता हूँ, ये आ रही है, ठीक। फिर जो राइट हैंड की तरफ थी ए वी आर, उसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह की है। फिर ये जो आपके पास लेफ्ट आर्म की तरफ है ए वी एल, उसकी डायरेक्शन कुछ इस तरह की है। अब इनकी डायरेक्शन मैंने तीनों बना दी। समझने के लिए या इनके एंगल्स को चेक करने के लिए, डिग्रीज को चेक करने के लिए मैं एक्सेस बना देता हूँ। यही एक्सेस होता है ना। अब शुरू करते हैं। ये एक्सेस में 0 degree होता है ना, तो ये वाली इसका ये एंगल बन रहा है 90 degree. किसका बना है? ए वी एफ का। ए वी एफ का एंगल बन गया 90 degree. ये जो आपके पास राइट आर्म की तरफ थी ए वी आर, इसका एंगल कितना बना, यहाँ से नोट करना शुरू कीजिएगा, ये वाला टोटल एंगल कितना बना, ये बना 210। और अगर हम ए वी एल का देखें तो यहीं से मेजर करना है, एंटी क्लॉकवाइज आना, सॉरी क्लॉकवाइज आना ना हमने क्योंकि, तो यहाँ से मैं मेजर करूँगा ये वाला एंगल, तो ये वाला एंगल बनता है 330 degree. 330 degree भी कह सकते हैं, या अगर मैं यहाँ से देखूँ तो माइनस थर्टी degree, ठीक। तो 330 degree आपके पास ए वी एफ का आता है। तो ये हमने Bipolar Limb Leads और Unipolar Limb Leads को डिस्कस कर लिया। अब अगर मैं Bipolar Limb Leads और Unipolar Limb Leads को इकट्ठे ड्रॉ कर दूँ तो पहले देखिएगा, सबसे पहले मैं Bipolar Limb Leads को ड्रॉ करने लगा हूँ। ये मैंने बनाई, ड्रॉ की उसकी लीड 1, ठीक है, फिर 60 डिग्रीज पे आती है उसकी लीड 2, तो ड्रॉ करते हैं जी, ये ड्रॉ की मैंने उसकी लीड 2, और 120 डिग्रीज पे आती है लीड 3, तो ये मैंने ड्रॉ की उसकी लीड 3, ठीक है। अब A V F, A V F किस तरह से थी, ऊपर से एग्जैक्टली नीचे थी ना 90 डिग्रीज पे, तो ये ड्रॉ, अब मैं Unipolar Limb Leads बना रहा हूँ, ये मैंने बना दी ए वी एफ। अच्छा, फिर ए वी एल जो थी, जो लेफ्ट आर्म की तरफ थी, वो आपके पास यूँ थी ए वी एल, और यूँ थी ए वी आर। क्या क्या एंगल्स थे इनके, इसका 210 degree था, इसका 330 degree था और इसका 90 degree था। अच्छा, ये, ये मैंने 6 वेक्टर्स, जो 6 लीड्स थी उनके वेक्टर्स को मैंने ड्रॉ कर दिया। ये जो 6 बनाए हैं इसको हम कहते हैं हेक्सागोनल रेफरेंस सिस्टम। ये जो बनाया उसको क्या कहते हैं, हेक्सागोनल रेफरेंस सिस्टम। तो आगे उन्होंने इस जगह पे इन्हीं को डिस्कस किया हुआ है, इनके एंगल्स को और मुख्तलिफ वेक्टर्स को। अच्छा, अब उसके बाद एक और चीज़ नोटिस कीजिएगा, एक और इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। मेरे पास एक वेक्टर है। अच्छा, अब आपको सिर्फ इसकी डायरेक्शन का पता है, ये जो लीड्स के वेक्टर्स है ना, इनकी डायरेक्शंस का आपको पता है। मुझे कोई देता है एक ये रेड कलर का ये वेक्टर, मुझे ये एक वेक्टर मिला यूँ, मैंने आपको इस रेड वाले की डायरेक्शन बतानी है, degree से नहीं बतानी। हाँ, आपको ये बतानी है कि ये ब्लू वाले की डायरेक्शन में कितनी है, ठीक है। ये जो साइन कॉस का कॉन्सेप्ट है फिजिक्स में, ये कुछ इस तरह के कॉन्सेप्ट हैं, खैर उसको भी यहाँ पे छोड़े। यहाँ पे देखें इस रेड वाले की डायरेक्शन ब्लू वाले की डायरेक्शन में कितनी है, उसके लिए मैं इस रेड वाले की ना एक, अच्छा एक और बात देखें, इसकी मिसाल के तौर पे लेंथ से मैंने अंदाज़ा लगाया, मतलब लेंथ से मैंने कैलकुलेट किया कि ये 2 मिली वोल्ट्स है, 2 मिली वोल्ट्स है और एंगल है ऑलमोस्ट 40 डिग्रीज, 40 डिग्रीज में 2 मिली वोल्ट्स है, ठीक। लेकिन अगर मैंने इसको इस ब्लू वाली लाइन के रेफरेंस से बताना हो, अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से ना इसकी प्रोजेक्शन ड्रॉ करूँगा ब्लू वाली लाइन के ऊपर, बिल्कुल 90 degree ब्लू वाली लाइन से डॉटेड लाइन ड्रॉ करूंगा जो इसकी टिप को जाके टच करे। जो रेफरेंस लाइन है उसकी 90 degree से स्टार्ट करना है और इसकी टिप तक एक लाइन बनानी है। अच्छा, इस लाइन ने मुझे शो किया कि ये आ रही है जी, ये जो रेड वाला vector है इसकी जो इस डायरेक्शन में असरात हैं वो ये ए ये। आपने नोटिस किया कि इसकी लेंथ थोड़ी सी छोटी हो गई है, यहाँ पे लेंथ ज़्यादा थी लेकिन इस पर इसकी लेंथ थोड़ी कम आ रही है क्योंकि ये थोड़ा दूर जा रहा था ना इससे, इस वजह से लेंथ थोड़ी कम आ रही है। तो ये मैंने देखा कि यार it is almost 1.7 milli volt इसकी लेंथ के मुताबिक, ठीक। तो 2 मिली वोल्ट्स इस डायरेक्शन में जाने का मतलब है 1.7 मिली वोल्ट्स ब्लू वाले vector की डायरेक्शन में है। ये बात मैं आपको बता दूंगा, आपको आपको क्योंकि पता ही सिर्फ ब्लू वाले vector का, तो मैं कहूँगा जी ब्लू वाले vector की डायरेक्शन में 1.7 मिली वोल्ट्स है। ये प्रोजेक्शन का कॉन्सेप्ट है इसको। अच्छा, एक और चीज़ समझिएगा, अगर ये वाला vector जिस जो रेफरेंस जो करंट वाला vector है वो रेफरेंस vector के जितना करीब होता चला जाएगा वो उत, उतना लंबा उतना बड़ा इम्पैक्ट आता जाएगा, ठीक। किस तरह से, मैं इसकी एक और एग्जांपल देता हूँ आपको। ये देखें, ये मेरे पास रेफरेंस वाला vector है। जो दूसरा vector है जिसके बारे में हमने पता लगाना है वो मैं इसकी तकरीबन इसकी वाली डायरेक्शन में बना रहा हूँ। ये देखें, ठीक है, तकरीबन इसकी वाली डायरेक्शन में बना दिया। अब अगर मैं इसका प्रोजेक्शन ड्रॉ करूं तो यूं इसकी प्रोजेक्शन ड्रॉ की तो जो vector बना उसकी भी लेंथ ऑलमोस्ट इस जितनी नहीं आई, तकरीबन इस जितनी ही आ रही है क्योंकि डायरेक्शन ऑलमोस्ट सिमिलर है इन दोनों की। इसके बरअक्स अगर मैं एक और vector ड्रॉ कर रहा हूँ, अच्छा ये मिसाल के तौर पे ये लीड वन का vector था, ठीक है ना, इससे इससे हमने ये रेफरेंस में ड्रॉ कर लिया। अच्छा, अगर लीड वन का vector ये है और जो करंट का vector है वो जा रहा है कोई इस डायरेक्शन में, यानी लीड वन के vector से काफ़ी दूर जा रहा है, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे, इसकी मैं जब प्रोजेक्शन ड्रॉ करूँगा आप देख रहे हैं कि इसकी प्रोजेक्शन बहुत छोटी सी आ रही है, ठीक है, क्योंकि जितना दूर जा रहा होगा उतनी छोटी प्रोजेक्शन आएगी, जितना करीब होगा उतनी बड़ी प्रोजेक्शन आएगी। ये तो मैंने डिस्कस कर लिया। अच्छा, अब मैं एक और चीज़ डिस्कस कर रहा हूँ, ये देखें, ये रेफरेंस vector है और जो करंट वाला vector बन रहा था उसकी डायरेक्शन होगी कुछ इस तरह की। शाबाश। अब क्या करें, यूं आई ना इसकी प्रोजेक्शन, तो इसकी प्रोजेक्शन आई नेगेटिव, क्या आई, ये लीड वन के नेगेटिव हो जाएगा, लीड वन के हिसाब से नेगेटिव है, क्यों? क्योंकि ये एरो वाली साइड पे नहीं, उससे बल्कि दूर है, तो लीड वन से नेगेटिव हो गया। अच्छा, ये तो एक vector मैंने ड्रॉ कर दिया। अगर इसी तरह से लीड वन पे एक और vector है वो कुछ इस डायरेक्शन, अच्छा इसका प्रोजेक्शन वाला vector क्या बना ये, ठीक, एक और vector है जो कि यूं इस डायरेक्शन में है, यूं। इसकी प्रोजेक्शन किस तरह ड्रॉ करूंगा? यूं ही ड्रॉ करूंगा। क्या ये भी नेगेटिव है? बिल्कुल ये भी नेगेटिव है। इसकी प्रोजेक्शन, इसका जो vector ड्रॉ होगा वो किस तरह ड्रॉ होगा? यूं ड्रॉ होगा। तो ये दोनों तो सेम हो गए। बिल्कुल ऐसे ही है, डायरेक्शन चाहे ऊपर की तरफ है या नीचे की तरफ, हमने बस प्रोजेक्शन देखनी है। इस वाले में भी लीड वन के रेफरेंस में यही बन रहा है, इस वाले में भी लीड वन के रेफरेंस में यही बन रहा है हमारे पास, तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता वो ऊपर की तरफ है वो नीचे की तरफ है। तो एक और चीज़ भी इससे आपने हिसाब लगाया कि इसका मतलब है एक रेफरेंस vector तो कम है, क्योंकि एक, एक रेफरेंस vector से तो मुझे यही नहीं पता चल रहा कि वो ऊपर जा रहा है कि नीचे जा रहा है। ये ज़रूर पता चल रहा है कि अच्छा यार ये इससे थोड़ा दूर की तरफ ही जा रहा है क्योंकि ये नेगेटिव vector बन रहा है, ये तो पता चल रहा है। हम अब क्या करते हैं, मिसाल के तौर पे मैं दो वेक्टर्स को ड्रॉ कर लेता हूँ। ये मैंने लिम्ब लीड वन के vector को भी ड्रॉ कर लिया और मैंने लिम्ब लीड ये सिक्सटी डिग्रीज पे टू के vector को भी ड्रॉ कर लिया। अब हमारे पास दो रेफरेंस वेक्टर्स आ गए, ठीक है। अब करंट से vector बना कुछ इस तरह का। अच्छा, लिम्ब लीड वन के साथ पॉजिटिव डायरेक्शन में, तकरीबन लिम्ब लीड वन वाले डायरेक्शन में भी है, टू वाले डायरेक्शन में भी, दोनों के लिए पॉजिटिव है। कैसे पता चलेगा? इसकी मैंने प्रोजेक्शन ड्रॉ की, ये लिम्ब लीड वन पे इसकी प्रोजेक्शन आ गई, ठीक। लिम्ब लीड टू पे भी इसकी प्रोजेक्शन ड्रॉ करूँ, किस तरह ड्रॉ करनी है? इससे परपेंडिकुलर और इसकी बेस को टच कर रहा हूँ ए यूं, ये लिम्ब लीड टू पे इसकी प्रोजेक्शन आ गई। लिम्ब लीड वन के लिए भी ये पॉजिटिव है, लिम्ब लीड टू के लिए भी ये पॉजिटिव है, ठीक है। अब मैं एक और vector, अच्छा अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। जब हम ECG मेजर करते हैं ना, तो अगर तो जो करंट वाला vector है वो पॉजिटिव डायरेक्शन में है तो हमारा जो ECG का ग्राफ होता है वो पॉजिटिव जाना शुरू हो जाता है। यानी सॉरी ये अगर आपको नज़र नहीं आया, ये इस तरह से मैंने ड्रॉ किया था, ये लिम्ब लीड वन थी, ये लिम्ब लीड टू थी, और इसकी ये, ये आपका करंट वाला vector था, इसकी ये प्रोजेक्शन थी लिम्ब लीड वन पे, ये प्रोजेक्शन थी लिम्ब लीड टू पे। लिम्ब लीड समझ आ गई है ना? लिम्ब लीड मैंने आपको पहले बता दिया था, ये जा रही है लिम्ब लीड जीरो डिग्रीज पे, सिक्सटी डिग्रीज पे, वन ट्वेंटी डिग्रीज पे, ये दो तीनों आपकी Bipolar Limb Leads थी। दूसरी Unipolar Limb Leads है जो ब्लू कलर से बनाई हुई है इसमें, लेकिन यूनिपोलर को भी हम डिस्कस नहीं करेंगे, हम पूरे चैप्टर में Bipolar Limb Leads को डिस्कस करेंगे हम। तो पहले प्रोजेक्शन वाला कॉन्सेप्ट मैंने समझाना था, I hope projection वाला कॉन्सेप्ट समझ आ गया कि करंट वाले vector की हम प्रोजेक्शन बनाते हैं और हम देखते हैं उस डायरेक्शन में कितना। अब जो प्रोजेक्शन होती है उसके हिसाब से, जिस तरह से प्रोजेक्शन अगर पॉजिटिव है तो ECG पॉजिटिव बनना शुरू हो जाती है, प्रोजेक्शन अगर नेगेटिव है तो ECG नेगेटिव बनना शुरू हो जाती है। ऊपर की तरफ पॉजिटिव है ग्राफ से, नीचे की तरफ नेगेटिव है, तो यूं ECG एक एक लीड की फॉर्म हो रही होती है।
ठीक हो गया, ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया। अच्छा ये देखिएगा जो केस मैंने बताया, मैंने अभी तक आपको दो बताई थी ना, लिम्ब लीड 1 और 2 ड्रॉ की थी। इस डायग्राम में देखें उन्होंने लिम्ब लीड 1 ड्रॉ की हुई है, ये लिम्ब लीड 2 ड्रॉ की हुई है, ये लिम्ब लीड 3 ड्रॉ की हुई है। अब इन तीनों के रेफरेंस से वो कुछ समझाएंगे आपको। और ये vector है करंट वाला, ठीक है। इसकी प्रोजेक्शन बनाई उन्होंने ए पे, ये उसकी प्रोजेक्शन बनाई, फिर सॉरी लिम्ब लीड 1 पे, फिर उसकी एक प्रोजेक्शन बनाई उन्होंने लिम्ब लीड 2 पे, फिर उसकी एक प्रोजेक्शन बनाई उन्होंने लिम्ब लीड 3 पे। तो चूंकि लिम्ब लीड 3 से उस, इसकी डायरेक्शन, ये जो करंट वाला है इसकी डायरेक्शन काफ़ी दूर है, तो लिम्ब लीड 3 पे इसकी प्रोजेक्शन बहुत छोटी सी बन रही है। लिम्ब लीड 2 किससे इसकी डायरेक्शन सबसे सिमिलर है, इसलिए लिम्ब लीड 2 के ऊपर इसकी डायरेक्ट, प्रोपगेशन की डायरेक्शन सबसे बड़ी बन रही है, ठीक है ना। जो इसकी प्रोजेक्शन लिम्ब लीड 2 पे है वो सबसे बड़ी है क्योंकि इसकी डायरेक्शन लिम्ब लीड 2 वाली है। जो इसकी प्रोजेक्शन लिम्ब लीड 3 पे है वो सबसे छोटी है क्योंकि इसकी डायरेक्शन लिम्ब लीड 3 से काफ़ी दूर है। तो डायरेक्शन के बेस पर प्रोजेक्शन बन रही होती है। मैंने आपको बताया था कि अगर आपके पास जो डायरेक्शन है वो तकरीबन सिमिलर होगी तो प्रोजेक्शन काफ़ी बड़ी बन रही है, और अगर डायरेक्शन बहुत दूर की तरफ है तो प्रोजेक्शन बहुत छोटी बन रही है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे इस्तेमाल हो गया हमारे पास, ठीक हो गया। तीनों Bipolar Limb Leads के रेफरेंस में मैंने ये देख लिया इसका, इसकी हैसियत क्या है। ऑल राइट, अब इसकी बेस पे हम ECG ड्रॉ कर रहे होते हैं। यहाँ पे अगर लिम्ब लीड 3 की ECG ड्रॉ होगी ना, तो लिम्ब लीड 3 का चूंकि बहुत थोड़ा सा है तो लिम्ब लीड 3 की ECG थोड़ी सी पॉजिटिव आएगी। जो लिम्ब लीड 2 की ECG है वो आप देख रहे हैं कि अभी तक काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आ रही है, और जो लिम्ब लीड 1 की ECG है वो भी थोड़ी सी पॉजिटिव आ रही है, ठीक। तो ये अभी तक तीनों लिम्ब लीड्स की पॉजिटिव में जा रही हैं। तो इस तरह से ये प्रोजेक्शंस के साथ साथ हम लोग लिम्ब लीड्स के रेफरेंस में एक एक कर, कर, vector को डिस्कस कर रहे होते हैं। अब हम आगे चलते हैं, मेन कॉन्सेप्ट की तरफ आते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि तीनों लीड्स के रेफरेंस में हम किस तरह से करंट वाली लीड को चेक करेंगे, सॉरी करंट वाली vector को चेक करेंगे। करंट वाला vector डीपोलराइज्ड एरिया से पोलराइज्ड एरिया की तरफ है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ है, ये तो हम पहले डिस्कस कर चुके हुए हैं। अब एक हार्ट में डीपोलराइजेशन फैलती किस डायरेक्शन से किस डायरेक्शन में है, ये भी जो हमें डिस्कस करनी है। ये देखिएगा, ये अगर हमारे पास एक वेंट्रिकल, ये मैं अगर यूं मैं अगर वेंट्रिकल्स को ड्रॉ करता हूँ, ठीक है, सबसे पहले डीपोलराइजेशन आएगी इस सेप्टम में, इस सेप्टम की लेफ्ट एंडोकार्डियल जगह पे इधर, फिर आ गई पूरे सेप्टम में, फिर पूरे सेप्टम में नीचे को तरफ आ रही है, यानी बेस से एपेक्स की तरफ आ रही है, आ गई जी, आ गई। फिर इधर इन इस साइड पे जाना शुरू हो गई, पहले अंदर की तरफ, इन इस साइड्स पे, इन अंदर की तरफ एंडोकार्डियल साइड, ये वाली जगह, ठीक। फिर लो जनाब मसल्स भी कवर कर गए, बराबर जा रहा है काम, हिसाब किताब बड़ा बराबर जा रहा है, लेकिन बराबरी में एक गड़बड़ हो जाती है। पहले राइट वेंट्रिकल पूरी तरह डीपोलराइज होता है, मतलब दोनों साथ साथ जा रहे हैं ना, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल्स चूंकि बहुत थिक हैं इसलिए राइट वेंट्रिकल पोलराइज हो चुका होता है, तब तक लेफ्ट वेंट्रिकल थोड़ा सा रह गया हुआ होता है, ठीक है। और उसके बाद ये लेफ्ट वेंट्रिकल पोलराइज हो गया। अब ये जो डायग्राम्स हैं ये आपके Guyton में किस तरह से शो हुई हुई हैं मैं वो आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये डीपोलराइजेशन का स्प्रेड होना शुरू हुआ यहाँ से, करते करते ये इतनी स्प्रेड हो गई, फिर ये अंदर एंडोकार्डियल सरफेस कितनी स्प्रेड हो गई डीपोलराइजेशन में। थोड़ा सा मैं अगर आपको जूम करके ये दिखा दूँ इस तरह से। और फिर उसके बाद ये मैंने आपको कहा था कि लेफ्ट वेंट्रिकल की थोड़ी सी स्पेस रह जाती है पोलराइज्ड, तब तक बाकी सारा डीपोलराइज हो चुका है, और फिर कम्प्लीटली वो सारे वेंट्रिकल्स डीपोलराइज हो गए। इसके दौरान वेक्टर्स किस तरह से बनेंगे और ECGs किस तरह से बनेगी वो चीज़ हम डिस्कस करने लगे हैं। असल जो गूदा है, जो जिसके लिए पीछे सारा समझा रहे थे, ये Leads ड्रॉ हुई हैं, लीड 1, लीड 2, लीड 3, पहले भी समझा चुकी है। लीड 1 0 degree पे, लीड 2 60 degree पे, लीड 3 120 degree पे। ऑल राइट, यहाँ पे मैंने देखा कि डीपोलराइजेशन पैदा हुई, तो डीपोलराइजेशन से पोलराइज एरिया की तरफ ये बना मेरे पास vector. इस vector को मैंने तीनों लिम्ब Leads में देखना था, ये मैंने vector ड्रॉ किया, ठीक है। अब इस vector की प्रोजेक्शन देखी, लीड 1 पे थोड़ी सी पॉजिटिव है, लीड 2 पे काफ़ी ज़्यादा आ रही है प्रोजेक्शन, और लीड 3 पे भी थोड़ी सी प्रोजेक्शन आ रही है, ठीक। तो लीड 1 पे छोटी सी ECG बनी हुई ऊपर की तरफ, लीड 2 पे सबसे बड़ी बनी और लीड 3 पे छोटी सी बनी, डिपेंडिंग अपॉन द प्रोजेक्शंस। और प्रोजेक्शन किस बेस पे होती है, जिस लीड के बिल्कुल करीब डायरेक्शन हो उस लीड पे सबसे बड़ी बनती है, जिससे ज़रा दूर डायरेक्शन हो, ये सबसे ज़्यादा करीब लीड 2 के आ रही है तो लीड 2 पे सबसे बड़ी बन रही है, बाकी में ज़रा छोटी। ये तो पहले चीज़। अच्छा, अब डीपोलराइजेशन अभी थोड़ी सी हुई थी, अब जब डीपोलराइजेशन ज़्यादा हो जाएगी, स्प्रेड ज़्यादा हो जाएगा, तो करंट ज़्यादा इस तरफ से इस तरफ ज़्यादा करंट आना शुरू हो जाएगा। हम ज़्यादा करंट को किस तरह शो करेंगे, vector की लेंथ इंक्रीज करके, जारी सी बात है, हमने पहले भी ये चीज़ डिस्कस की थी। तो यहाँ पे देखिएगा, इतनी डीपोलराइजेशन होने के बाद vector की लेंथ देखें ज़्यादा हो गई ना, इसके कंपैरिजन में vector की लेंथ ज़्यादा हो गई। अब हम इस vector को ड्रॉ किया हमने, इसमें भी देखा कि लिम्ब लीड 2 के साथ तो इसकी प्रोजेक्शन सबसे ज़्यादा है, बाकी दोनों 1 और 3 में प्रोजेक्शन कम है। बहरहाल पिछली वाली से ज़्यादा हो गई है प्रोजेक्शन, क्योंकि vector ही लंबा हो गया है तो पिछली वाली से ज़्यादा हो गई है, लेकिन अभी भी सबसे ज़्यादा लिम्ब लीड 2 में है। तो ये देखें, ये थोड़ा थोड़ा और ऊपर, ये लिम्ब लीड 1 के ऊपर चली गई, ये लिम्ब लीड 2 की सबसे ऊपर जा रही है, और लिम्ब लीड 3, अभी तक तीनों पॉजिटिव जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, अब आगे मजीद चलते हैं।
तो डीपोलराइजेशन ने वापस इस ऊपर की तरफ जाना शुरू कर दिया, ठीक। vector से थोड़े ऑपोजिट साइड पे करंट ज़्यादा होना शुरू हो गया। जब vector से थोड़ा सा मतलब आ इसी डायरेक्शन में रहा है, ज़्यादा ज़्यादा करंट अभी भी एपेक्स की तरफ ही आ रहा है, लेकिन थोड़ा थोड़ा बेस की तरफ जाना शुरू हो गया है। तो क्योंकि डीपोलराइजेशन बेस की तरफ जा रही है ना, तो जब डीपोलराइजेशन थोड़ी थोड़ी बेस की तरफ जाना शुरू हुई है तो क्या होगा, vector की लेंथ थोड़ी सी कम होना शुरू हो गई। अच्छा, पहली चीज़ तो vector की लेंथ थोड़ी सी कम होना शुरू हो गई, और दूसरी चीज़ जो यहाँ पे हो रही है वो चूंकि लेफ्ट वेंट्रिकल की वॉल ज़्यादा थिक होती है तो थोड़ा सा ये vector लेफ्ट लेफ्ट की तरफ मुड़ गया, थोड़ा सा है एपेक्स की तरफ ही, लेकिन थोड़ा सा मुड़ गया है लेफ्ट की तरफ, ठीक है। अब vector पहले लंबा था, अब vector नस्बतन छोटा हुआ है, ठीक। जब vector छोटा होगा तो क्या होगा, प्रोजेक्शंस अभी भी प्रोजेक्शंस आ तो पॉजिटिव ही रही हैं, इस वन टू थ्री तीनों की पॉजिटिव प्रोजेक्शंस ही आ रही हैं, लेकिन थोड़ी सी शॉर्टर प्रोजेक्शंस हो गई हैं। पहले प्रोजेक्शंस ये जो ये वाली कंडीशन थी इसमें प्रोजेक्शन सबसे लंबी आ रही थी, तो हम ग्राफ को सबसे ऊपर ले गए थे, ठीक। अब प्रोजेक्शंस आ तो उसी डायरेक्शन में रही हैं, लेकिन हैं भी पॉजिटिव ही, लेकिन ये प्रोजेक्शंस थोड़ी सी छोटी हो गई हैं, तो ये ग्राफ थोड़ा सा पीछे आना शुरू हो गया कि भाई प्रोजेक्शन ये आ गई, अब अब प्रोजेक्शन ये आ गई है। ये देखो जो तीसरा डॉट बना हुआ है ना, ये तीसरी कंडीशन को शो कर रहा है, ये तीसरा डॉट यार। अब ये अब कुछ प्रोजेक्शन इस तरह की आ रही है, ठीक हो गया। एक और चीज़ नोट कीजिएगा इसमें कि इसमें थोड़ा सा जो vector है वो चूंकि मैंने बताया था लेफ्ट साइड की तरफ मूव किया है, थोड़ा सा यूं मूव किया है, तो ये थोड़ा सा लिम्ब लीड वन की हक में मूव, लिम्ब लीड वन की तरफ मूव कर गया थोड़ा सा, ठीक है। तो हमने इसीलिए देखा कि लिम्ब लीड वन में यहाँ पे काफ़ी थोड़ा, बहुत थोड़ा नीचे आ रहा है। अच्छा, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट हो गया, लेकिन चलें सिंपल रखते हैं हम इसको। अच्छा, उसके बाद मैंने बताया था कि ये फैलते फैलते राइट वेंट्रिकल सारा डीपोलराइज हो जाता है, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल थोड़ा सा रह जाता है। तो इस जगह पे उन्होंने दिखाया कि राइट वेंट्रिकल जो है वो तो पूरा का पूरा डीपोलराइज हो गया, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल का ये छोटा सा पोर्शन रह गया है। इस वक्त का जो इंस्टेंटेनियस vector होगा वो क्या होगा, इंस्टेंटेनियस vector कहाँ से होता है, डीपोलराइज से पोलराइज एरिया की तरफ, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। इस वक्त तक पोलराइज एरिया सिर्फ यही रह गया, तो vector जो है वो इसकी तरफ हो गया, करंट का vector इसकी तरफ हो गया। कितनी काफ़ी बड़ी चेंज आ गई ना इसके अंदर, क्यों? क्योंकि पहले बड़े एहतियात से करंट नीचे को आ रहा था, फिर वही करंट थोड़ा सा ऐसे ऊपर को जा रहा था, लेकिन अब vector, तो vector जो है ना वो मोर और लेस एक ही डायरेक्शन में था, लेकिन अब vector की डायरेक्शन काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गई है, क्योंकि यूं आने की बजाय अब इधर फेल हो गए और इधर की तरफ थोड़ा सा रह गया, तो करंट ज़्यादातर इस तरफ मूव कर रहे हैं। तो हमने अच्छा, अब इस vector की हम प्रोजेक्शंस देखते हैं तीनों Leads के ऊपर।
अभी भी ये vector जो है ये होती है ना लिम्ब लीड 1, ये होती है लिम्ब लीड 2, और ये, और ये होती है लिम्ब लीड 2, और ये होती है लिम्ब लीड 3। अब ये मैंने vector ड्रॉ कर दिया है। लिम्ब लीड 1 के लिए तो ये अभी भी पॉजिटिव है, अलबत्ता साइड बदल गई है। पहले इस साइड पे पॉजिटिव, पहले इस साइड पे था तो लिम्ब लीड 1 के लिए पॉजिटिव था, अब उस साइड पे चला गया तो लिम्ब लीड 1 के लिए पॉजिटिव है। लेकिन मैंने ये चीज़ आपसे डिस्कस की थी कि चाहे साइड बदल जाए, पॉजिटिव तो पॉजिटिव ही रहता है ना। जिस तरह मैंने, चलो पेज फट गया मेरे से, यहाँ पे डिस्कस किया था कि ये रहे तो ये भी पॉजिटिव है और ये वाला ये भी सॉरी ये भी नेगेटिव था, यहाँ पे ये भी नेगेटिव था, लेकिन वो ऊपर हो या नीचे हो, बात तो एक ही थी ना। तो अब चला ये लिम्ब लीड 1 से ऊपर गया, लेकिन है लिम्ब लीड 1 के लिए अभी ये पॉजिटिव ही, ठीक। तो नंबर 1 पॉजिटिव है, नंबर 2 प्रोजेक्शन मजीद छोटी हो गई है। ये देखा आपने, जब यहाँ पे था तो प्रोजेक्शन इतनी बड़ी आ रही थी, अब प्रोजेक्शन मजीद छोटी हो गई है। प्रोजेक्शन मजीद छोटी हो गई तो हमने डॉट यहाँ पे लगाया लिम्ब लीड 1 के लिए। हाँ, लिम्ब लीड 2 के लिए देखें, ये है लिम्ब लीड 2 और ये आपके पास करंट वाला vector है जो ये था, आपने इसको जब ग्राफ में यहाँ पे ये ड्रॉ किया है आपने, तो लिम्ब लीड 2 के लिए तो देखा जाए तो ये थोड़ा सा नेगेटिव हो गया है, ठीक है, लिम्ब लीड 2 से थोड़ा सा नेगेटिव हो गया है। तो ये देखिए, ये जो डॉट लगा ये लिम्ब लीड 2 से थोड़ा सा नीचे की तरफ लगा, अब ये थोड़ा सा लिम्ब लीड 2 से नीचे आ गया। और अगर आप लिम्ब लीड 3 के लिए देखो तो फिर तो ये तो तकरीबन लिम्ब लीड 3 के तो बिल्कुल ही ज़िद है ना। लिम्ब लीड 3 बेचारा इस तरफ आ रहा है और ये जो vector बना है ये इस तरफ को बना है, इस तरफ को, तो लिम्ब लीड 3 के लिए तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव है ना ये, यानी काफ़ी बड़ी प्रोजेक्शन बन रही है लेकिन नेगेटिव साइड पे। तो ये देखिए लिम्ब लीड 3 पे जो हमने बनाया ये काफ़ी बड़ी प्रोजेक्शन बनी लेकिन नेगेटिव साइड पे। तो ये ECG फॉर्म हो रही है अभी तक। ऊपर की तरफ है इसका मतलब है पॉजिटिव है, ज़्यादा ऊपर की तरफ का मतलब है कि पॉजिटिव में प्रोजेक्शन ज़्यादा बड़ी बन रही है और नीचे नीचे आ रहा है तो मतलब प्रोजेक्शन छोटी होती चली जा रही है। तो ये सारी लिम्ब लीड 1 2 3, 1 में प्रोजेक्शन सबसे बड़ी बनी थी, सॉरी 2 में प्रोजेक्शन सबसे बड़ी बनी थी पॉजिटिव की साइड पे। क्यों? क्योंकि जो vector था वो तकरीबन 2 की साइड पे ही था, आ रहा था। <clears throat> ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली। जब सारे वेंट्रिकल्स में डीपोलराइजेशन कम्प्लीटली हो गई तब क्या हुआ, करंट ज़ीरो हो गया। करंट ज़ीरो हो गया तो लीड 1 2 3 की प्रोजेक्शंस ज़ीरो हो गई, सारी ECGs वापस ज़ीरो पे आ गई। ये तो वैसे ही तकरीबन ज़ीरो पे था, ये भी वापस ज़ीरो पे आ गई, ठीक। तो ये लीड 1 2 3 की ECGs बनी डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकल्स में डीपोलराइजेशन के फैलने के साथ ये QRS complex बना है हमारे पास। लीड 1 का जो QRS complex है वो तो नेगेटिव में गया ही नहीं ना, यहाँ पे अगर हम देखें तो वो तो तकरीबन यूं ही रहा है इसके हवाले से। जो लीड 2 का था वो यूं जा रहा था, थोड़ा सा नेगेटिव गया था, और जो लीड 3 के लिए था वो यूं जा रहा था, काफ़ी नेगेटिव भी हुआ। और ये तो ये QRS complex आपके लीड 1, लीड 2 और लीड 3 के लिए इस तरह से QRS complexes बने थे। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपके पास ये था यहाँ पे।
अच्छा, इसके बाद शुरू होती है Repolarization. एक वेंट्रिकल और एट्रिया का एक बड़े मज़ेदार चीज़, जिस तरफ से डीपोलराइजेशन स्टार्ट होती है, असूलन Repolarization भी यहीं से स्टार्ट होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। Repolarization उल्टी, यानी कि जो एरिया सबसे एंड में डीपोलराइज हुआ था वो एरिया सबसे पहले रिपोलराइज होगा, और जो एरिया सबसे पहले डीपोलराइज हुआ था वो एरिया सबसे एंड में जाके रिपोलराइज होगा। ठीक हो गया। इसकी वजह शायद ब्लड सप्लाई की वजह से जो आपके वेंट्रिकल्स की एंडोकार्डियल सरफेस होती है वो ज़्यादा लंबी कंट्रैक्शन कर रही होती है, इसलिए वो ज़्यादा देर के लिए डीपोलराइज स्टेट में रहती है और काफ़ी देर बाद जाके रिपोलराइज होती है। ये खैर एक अलग बहस है, लेकिन अभी हमने सिर्फ इतना समझना है। पहले हमने पढ़ा था डीपोलराइजेशन यहाँ से फैलना शुरू हुई थी और इस तरफ फैली थी, लेकिन अब जो Repolarization है वो उल्टी एपेक्स से बेस की तरफ आ रही है। जो डीपोलराइजेशन थी वो क्या थी, इस डायरेक्शन से बेस से एपेक्स की तरफ आई थी, ठीक है, इससे इसकी तरफ आई थी। लेकिन जो Repolarization है वो आपके पास एपेक्स से बेस की तरफ जाएगी। जिस वक्त थोड़ी सी एपेक्स रिपोलराइज होगी, vector किस तरफ होगा, सोचने की बात है। अब ये वाली जगह जो रिपोलराइज जगह वो पोलराइज्ड है, बाकी डीपोलराइज्ड, तो vector ने तो डीपोलराइज से पोलराइज की तरफ ही होना है, vector ने तो इसी तरफ आना है, ठीक। इसमें vector कॉन्टिन्यूसली हम देख रहे हैं इसी डायरेक्शन में आ रहा है, नीचे की तरफ ही आ रहा है, तकरीबन वो वाली जगह जो कि लिम्ब लीड 2 वाली जगह थी। और जब vector इस तरफ आ रहा होता है तो लिम्ब लीड 1 पे भी पॉजिटिव आ रहा होता है, 2 पे भी पॉजिटिव आ रहा होता है, 3 पे भी पॉजिटिव आ रहा होता है। ये Repolarization इस वजह से तीनों Leads पे पॉजिटिव आती है। इस Repolarization को हम टी, ये जो टी, ये वेंट्रिकल्स की Repolarization से बनती है, ये टी वेव होती है जो ये बन रही है लिम्ब लीड 1 के लिए, लिम्ब लीड 2 के लिए, लिम्ब लीड 3 के लिए, तीनों के लिए पॉजिटिव ही बनेगी। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि चूंकि ये vector limb lead 2 की डायरेक्शन में ज़्यादातर था तो लिम्ब लीड 2 की सबसे ऊंची टी वेव बनेगी, लेकिन बाकियों की भी टी वेव बन रही है और सबकी पॉजिटिव बन रही है, क्योंकि Repolarization के दौरान vector कॉन्टिन्यूसली नीचे की तरफ ही रहता है। इस तरह से पोलराइज होता चला जा रहा है, ऊपर डीपोलराइज एरिया, तो vector ने तो डीपोलराइज से पोलराइज की तरफ ही रहना है। और एंड में सारा पोलराइज हो गया। जब सारा पोलराइज हो गया तो करंट ही ख़त्म हो गया, जब करंट ख़त्म हो गया तो सारा ज़ीरो हो गया, ये वापस ज़ीरो पे आ गया हमारे पास, सारी टी वेव सारी ये सारा कुछ ज़ीरो पे आ गया हमारे पास। अब इसके बाद डिस्कस कर रहे हैं एट्रिया की डीपोलराइजेशन। एट्रिया के अंदर सिंपली जिस तरफ ऐसे नोड होता है वहां से आपके पास सिंपल डायरेक्शन सिंपली यूं फैलती चली जाती है, यूं इस तरह से आपके पास डीपोलराइजेशन फैलती जाएगी। तो इधर सबसे पहले डीपोलराइजेशन हुई, vector यहाँ से कुछ इस तरफ करंट फ्लो होता चला जाता है, आहिस्ता आहिस्ता ये सारा एरिया पोलराइज हो जाता है, तो यूं आपके पास vector आ जाता है। ये वाला vector भी तकरीबन आप देखें तो टी वेव के vector की तरह का ही है।
थोड़ा सा ये ज़्यादा राइट साइड की तरफ जा रहा है, तो ये वाला vector भी तीनों Leads में पॉजिटिव ही आएगा। इसलिए जो एट्रिया की डीपोलराइजेशन की वेव होती है, जिसका नाम हमने पी वेव रखा हुआ था, वो आपके पास, वो भी आपके पास पॉजिटिव ही होती है। ये जो चैप्टर नंबर 11 में ये हमने नॉर्मल ECG डिस्कस की थी ना, एट्रिया की डीपोलराइजेशन की वजह से ये QRS complex और ये आपके पास वेंट्रिकल्स की रिलैक्सेशन की वजह से, D repolarization of the ventricles की वजह से टी वेव बनी थी, ये भी पी वेव बन रही है और ये QRS complex. तो ये हमने एट्रिया के बारे में डिस्कस कर लिया कि किस तरह से उसकी पी वेव बन रही है। अच्छा जी, टी वेव डिस्कस हो गई, एट्रिया की पी वेव भी डिस्कस हो गई, QRS complex भी। लेकिन QRS complex में आप सोच रहे होंगे ये जो मैंने बनाया था ये तो बना आर, और ये जो नीचे बनाया था ये तो बना एस, तो क्यू कब बनता है? कई दफ़ा क्यू बनता है। अच्छा, ज़रूरी नहीं है क्यू ने हमेशा बनना है, कभी कभी क्यू बनता है। अब वो किस तरह से बनता है देखें, एक चीज़ नोट कीजिएगा, ये जो लीड थी नेगेटिव में गई है, ये कब गई है? जब करंट का vector थोड़ा सा इस डायरेक्शन में हुआ था ना, बिल्कुल लेफ्ट साइड की तरफ हो गया था। यहाँ पे क्यों हुआ था? क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल अभी कंप्लीटली डीपोलराइज नहीं हुआ था, जबकि बाकी सारा हार्ट डीपोलराइज हो गया था। होता बेसिकली क्या है, डीपोलराइजेशन के आगाज़ में सेप्टम की, मैंने आपको बताया था, ये वाली जो लेफ्ट एंडोकार्डियल सरफेस है ये पहले डीपोलराइज हो जाती है, ये वाली सरफेस, जो, वो जो लम्हा है जिसमें डीपोलराइजेशन का आगाज़ हो रहा है, पहले लेफ्ट वाली जगह डीपोलराइज हुई है। इस वक्त vector कहाँ से कहाँ होगा आपके ख्याल से? इस वक्त भी तो vector फॉर्म हो रहा है ना, जाहिर सी बात है। तो वो vector यूं डीपोलराइज एरिया से, बाकी सारा हार्ट तो पोलराइज्ड है, तो वो डीपोलराइज एरिया से तो कुछ, कुछ इस तरह का vector फॉर्म हो रहा होगा, फॉर्म हो रहा होगा ना, जाहिर सी बात है। अब अगर हम ये वाले vector को डिस्कस, ये जो अभी हमने vector बनाया है, ये जो मैंने कहा कुछ इस तरह का vector फॉर्म हो रहा होगा, इसको हम लिम्ब लीड 1 के हवाले से देखें तो इसकी प्रोजेक्शन लिम्ब लीड 1 पे नेगेटिव नहीं आ गई, ठीक। तो ये जो शुरू में थोड़ा सा नेगेटिव आया, ये आपका आमतौर पे क्यू वेव फॉर्म कर रहा होता है QRS complex की लिम्ब लीड 1 के लिए। बहुत आ, हमेशा नहीं फॉर्म हो रहा होता, लेकिन बहरहाल अक्सर फॉर्म हो रहा होता है QRS complex. अच्छा, अब वेंट्रिकल्स की Repolarization के बारे में मैंने आपको एक बड़े मज़ेदार बात बताई थी कि डीपोलराइजेशन से उल्टी तरफ, जिस तरफ डीपोलराइजेशन चली है इससे उल्टी तरफ Repolarization चलती है, लेकिन एट्रिया के लिए फ़र्क ये है, जब हम एट्रिया की Repolarization डिस्कस करेंगे, जिस डायरेक्शन में एट्रिया की डीपोलराइजेशन हुई थी इसी डायरेक्शन में एट्रिया की Repolarization होगी। इसका क्या मतलब हुआ, ये देखिए, एट्रिया में पहले ये जगह डीपोलराइज हो रही थी, तो करंट डीपोलराइज से पोलराइज की तरफ vector यूं बन रहा था।
पी वेव बनी थी, पॉजिटिव वेव बनी थी, क्योंकि जब vector यूं होता है तो तीनों Leads के लिए पॉजिटिव होता है, ठीक है। ये इस डायरेक्शन में बन रही थी। अब अगर Repolarization भी यहीं से शुरू हो गई तो यहाँ पर जब Repolarization हुई होगी, बाकी सारी जगह पोलराइज है, तो vector कहाँ बनेगा? यूँ बनेगा ना, जाहिर सी बात है पोलराइज की तरफ, from the depolarise to polarise बनेगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ जब सारा डीपोलराइज हो गया है, अब Repolarization स्टार्ट हुई है, यहीं से Repolarization स्टार्ट हो गई, तो जब स्टार्ट हुई बाकी सारा पोलराइज है, ये जगह सॉरी बाकी सारा डीपोलराइज है, ये जगह भी अभी भी पोलराइज हुई है, तो vector तो यूँ बन गया। तो ये वाला vector जो इस बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में बनेगा, ये तकरीबन तीनों Leads के लिए नेगेटिव होगा, और इससे जो वेव बनती है उसको हम कहते हैं Atrial T wave. यहाँ पर उन्होंने शो किया हुआ है, ये एट्रियल पी वेव है और ये नेगेटिव बनी Atrial T wave, ठीक है, Atrial T wave, Atrial T wave तीनों के लिए नेगेटिव है। क्यों? क्योंकि जब ये vector ऑपोजिट साइड में बनेगा तो ये तीनों Leads के लिए नेगेटिव होगा। लेकिन ये Atrial T wave हमें आमतौर पे क्यों नहीं नजर आती? क्योंकि जब Atrial T wave ने बनना होता है ना, उस जगह पे QRS complex आ जाता है। देखें अभी तो हम एट्रिया को और वेंट्रिकल को अलग अलग डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन असल हार्ट में एट्रिया वेंट्रिकल साथ साथ होते हैं ना। पहले ये डीपोलराइजेशन स्टार्ट हो गई एट्रिया की, अब जिस वक्त एट्रिया रिपोलराइज कर रहा है उस वक्त हमारी जो Leads हैं उन पे करंट आ रहा आना शुरू हो जाता है वेंट्रिकल्स के डीपोलराइजेशन की वजह से, यानी QRS complex वाले जो हमारे सिग्नल आना शुरू होते हैं उसका करंट इतना ज़्यादा होता है कि यही वाला करंट वैसे ही इग्नोर हो जाता है, टी वेव वैसे ही इग्नोर हो जाती है। तो ये चीज़ हमने डिस्कस कर ली है कि totally obscured by the large ventricular QRS complex, ये जो क्यू QRS complex है ये इसको वैसे ही नामो निशानी ख़त्म कर देता है बेचारी टी वेव का। अब फिर हम डिस्कस करते हैं Vectorcardiogram क्या होता है। मुख्तलिफ हार्ट में मुख्तलिफ स्टेजेस पे मुख्तलिफ वेक्टर्स बनते रहे, उन सारे वेक्टर्स को हम मिला देते हैं। किस तरह से मिलाते हैं ये देखिएगा। शुरू में ये vector था, फिर जब डीपोलराइजेशन फैली तो ये vector की लेंथ बड़ी हो गई थी, फिर जब लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ जाना शुरू हुआ तो vector थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ मुड़ गया था, फिर जब सारा कुछ डीपोलराइज हो गया था सिर्फ लेफ्ट वेंट्रिकल की थोड़ी सी एरिया नहीं हुआ था तो ये vector बिल्कुल लेफ्ट वेंट्रिकल की तरफ ही हो गया था और फिर ख़त्म हो गया। हमने ये 1 2 3 4 ये जिस जिस तरह से वेक्टर्स अपनी अपनी डायरेक्शन को चेंज करते रहे इनको हमने ऐड किया। ये vector 1 बनाया, ये vector 2 बनाया, vector 3 बनाया, vector 4 बनाया, ठीक। इन सारे वेक्टर्स के जो हेड्स हैं उनको हमने मिला दिया, तो ये जो शेप बनी है इस शेप को हम कहते हैं Vectorcardiogram। इस शेप को हम क्या कहते हैं? Vectorcardiogram। एक चीज़ नोट करें, पहले vector 1 छोटा था, vector की लेंथ बड़ी होती है, फिर आहिस्ते आहिस्ते vector की लेंथ दोबारा छोटी होना शुरू होती है और वापस टू से जीरो चली जाती है। ये चीज़ यहाँ पे डिस्कस की हुई। Vectorcardiogram क्या होता है ये चीज़ आपको मैंने बता दी। और ये, ये बेसिकली ये हमने वेंट्रिकल्स का बनाया ना Vectorcardiogram आपके सामने, वेंट्रिकल्स की डीपोलराइजेशन का बनाया है, तो ये आपका QRS Vectorcardiogram बन गया, क्योंकि इस वक्त QRS wave आपके पास बन रही होती है साथ साथ, तो ये आपके पास सिंपली आ गया।
क्यू आर एस वेव के लिए Vectorcardiogram. अब दोबारा वो बता रहे हैं कि अब आपको पता चल गया है कि किस तरह से वेक्टर्स बनते हैं, किस तरह से Vectorcardiogram बना। इस Vectorcardiogram के बाद हम जब इन सारे वेक्टर्स का एवरेज लेते हैं, मीन लेते हैं कि चलो यार फिर अब बना क्या, तो वो जो मीन vector होता है वो 59 डिग्रीज पॉजिटिव की तरफ from the base towards apex आ रहा होता है। 59 degree पॉजिटिव का मतलब ये है क्योंकि हमने क्लॉकवाइज चलना है तो 59 degree पॉजिटिव कुछ इस तरह का vector बनेगा, उसको हम कहते हैं mean electrical axis of the ventricles. वो क्या होता है? Mean electrical axis of the ventricles. Determining electrical axis from the standard leads of electrocardiograms, ये हमने डिटरमिन किस तरह से किया है कि ये देखिएगा, ये उन्होंने ड्रॉ करके आपको बता दिया कि ये हमारे पास मीन vector बन रहा था। हमने इस vector की इन तीनों के ऊपर, ये लीड 1 है, ये लीड 3 है, इन तीनों लीड्स, ये दो लीड्स के ऊपर उन्होंने प्रोजेक्शन यहाँ पे शो की हुई है। वैसे लिम्ब लीड 2 के ऊपर भी प्रोजेक्शन ले लें, ये लिम्ब लीड 2 के हवाले से उन्होंने, अ, ECG बना के दिखाई है कि ये बन रही है ECG। ये सॉरी, ये जो येलो और रेड है ये मेरी बुक में डबलिंग हुई हुई है, बेसिकली ये एक ही उन्होंने वेव शो की हुई है। तो ये आपके पास ये वाला जो vector बन रहा था ये मीन था। हमने जब इसका, वैसे तो एक सिंपल तरीका है इसका, यहाँ से आप इसका एंगल लेंगे तो ये एंगल 59 degree भी है, ठीक, लेकिन हमने इसको इसकी प्रोजेक्शन भी दोनों पार्ट्स के ऊपर डिस्कस कर ली। अच्छा, यहाँ तक कॉन्सेप्ट बनता है कि एक ECG फॉर्म किस तरह से हो रही होती है मुख्तलिफ लीड्स की। Guyton में यहाँ तक का कॉन्सेप्ट लिखा हुआ था। आगे एबनॉर्मेलिटीज़ लिखी हुई हैं कि मुख्तलिफ कंडीशन में किस तरह से ये मीन vector चेंज हो सकता है, किस तरह से ECG चेंज हो सकती है, या ECG की कौन सी चेंजेस, कौन सी हार्ट डिजीज या पैथोलॉजी को डिस्कस कर रही हैं, ये चीज़ें डिस्कस करेंगे। लेकिन कुछ चीज़ें जो पहले की हैं मेरे ख्याल से थोड़ी सी कमी है इधर, वो मैं आपको बता रहा हूँ। कॉन्सेप्ट देखिएगा, ये जो करंट का vector, लीड्स का vector तो हमने खुद बनाए हुए हैं ना, ये करंट का vector हमें किस तरह से मिल रहा है, जो हमने लीड्स के इलेक्ट्रोड्स कनेक्ट किए हुए हैं वो बताते हैं कि जी इतना करंट मौसूल हुआ है, इतना करंट मौसूल। बेसिकली ये करंट वाला vector नहीं बन रहा होता, हमारे पास पता चलता है जी लीड 1 के डायरेक्शन में इतना करंट आया है, लीड 2 के जो लीड का वो आ रहा है मीटर उसके ऊपर इतना करंट आया है, और लीड 3 के ऊपर इतना करंट आया है, पॉजिटिव करंट आया या नेगेटिव करंट आया है। ये वाला कॉन्सेप्ट हमने चैप्टर नंबर 11 में डिस्कस किया था कि पॉजिटिव कब आता है और नेगेटिव कब आ रहा होता है। जाहिर सी बात है जिस वक्त पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव मिलता है, नेगेटिव टर्मिनल को नेगेटिव मिलता है, उस वक्त पॉजिटिव शो हो रहा होता है आपके पास करंट। और जिस वक्त पॉजिटिव टर्मिनल को थोड़ा सा नेगेटिव मिल जाए और नेगेटिव टर्मिनल को थोड़ा सा पॉजिटिव मिल जाए, उस वक्त डेविएशन नीडल की नेगेटिव की तरफ होती है। हम उसको वेक्टर्स में हमने पढ़ा है, थियोरेटिकली हमने सारा पढ़ा है। इसको अगर आप वैसे तो इतना ही समझ आ जाए बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा अगर इसको आप प्रैक्टिकली सोचें तो ज़्यादा और इंसान को समझ आ जाए तो बहुत अच्छा लगता है कि किस तरह से हमें एक एक चीज़ के करंट्स की वैल्यूज़ लीड्स ने मेजर की और उनसे हम एक vector एंड में बना सकते हैं। वैसे एक और चीज़, ये अभी तक हमने Bipolar Limb Leads को डिस्कस किया है, हमने चेस्ट लीड्स देखी थी यहाँ पे चैप्टर नंबर 11 के अंदर चेस्ट लीड्स थी। एक चीज़ जो हमें Bipolar Limb Lead से समझ आ गई है कि जॉन सी लीड, अब यहाँ पे सबसे बड़ी किसकी बन रही थी, सबसे पॉजिटिव कौन सी आ रही थी, लीड 2 आ रही थी ना, यहाँ पे सबसे पॉजिटिव लीड 2 का बन रहा था ना सारी जगह पर। क्यों? क्योंकि लीड 2 towards the apex of the heart थी, तो इसका मतलब है जो towards the apex of the heart होता है वो ज़्यादा पॉजिटिव आएगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि depolarization apex of the heart की तरफ आ रही होती है तो वो ज़्यादा पॉजिटिव आएगा। तो यहाँ पे क्योंकि वी लीड वी वन और वी टू जो है वो आपके एपेक्स से सबसे ज़्यादा दूर थे, ये देखिए वी वन और वी टू, तो इनका सबसे ज़्यादा नेगेटिव क्यू आर एस आ रहा था और बाकियों के पॉजिटिव वी फोर का सबसे पॉजिटिव क्यू आर एस आ रहा है क्योंकि वी फोर एपेक्स की तरफ है। तो ये थोड़ा सा मैंने आपको बताया कि चेस्ट लीड्स की जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स बन रहे थे वो इस तरह के क्यू बन रहे थे। और इसी, इन्हीं डिस्कशन में आप Unipolar Limb Leads के क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स देखेंगे तो आपको वो भी समझ में आ जाएंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट हमने चैप्टर नंबर 12 के पार्ट 1 में पढ़ लिया, पार्ट 2 में चला पैथोलॉजी को डिस्कस करेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा, बेसिक कॉन्सेप्ट बनाना था वो पार्ट 1 की वीडियो में बना लिया।